हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है एक और नॉलेजेबल इंटरेस्टिंग वीडियो में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Income Tax के एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सेक्शन के बारे में। सेक्शन है 43BH। सेक्शन 43B में क्लॉज एच जो है वो न्यूली इंसर्टेड क्लॉज है। अमेंडमेंट एप्लीकेबल होती है with effect from first April 2024, means for the assessment year 2024-25, means for financial year 2023-24, मतलब कि वो फाइनेंशियल ईयर जो भी निकल चुका है उस पे ये 43BH की डिसअलाउंस एप्लीकेबल हो जाती है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगर आप खुद MSME हैं या फिर आप MSME से डील करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। कहीं ना कहीं ये वीडियो आपकी हेल्प कर सकता है टैक्स की डिसअलाउंस को बचाने में, अगर आप टाइमली पेमेंट कर देते हैं तो। उसके बाद अगर आप ऑडिटर हैं, आप टैक्स ऑडिट का असाइनमेंट टेकअप कर रहे हैं, तो आपको टैक्स ऑडिट रिपोर्ट में, मतलब फॉर्म 3CD में इसको कैसे रिपोर्ट करना है, इस बारे में भी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। बने रहिएगा एंड तक, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। आइए देखते हैं और बहुत सारी बातें। ये जो क्लॉज है 43BH की जो डिसअलाउंस है, ये एप्लीकेबल है माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइजेस पर, ये मीडियम एंटरप्राइजेस पर एप्लीकेबल नहीं है। हाँ जी, दो ही कैटेगरी के एंटरप्राइजेस पे एप्लीकेबल है, एक स्मॉल और एक माइक्रो। हाँ जी, स्मॉल माइक्रो की डेफिनेशन क्या है? जिनका टर्नओवर 50 करोड़ तक है और जिनके इन्वेस्टमेंट्स जो हैं वो 10 करोड़ तक हैं। ये लिमिट है माइक्रो स्मॉल की। अगर ये लिमिट क्रॉस हो जाती है तो वो एंटरप्राइज मीडियम एंटरप्राइज की कैटेगरी में चले जाता है और 43BH का benefit from the from the enterprise point of view उसको नहीं मिलेगा। मतलब वो ये क्लेम नहीं कर सकता कि मुझे टाइमली पेमेंट मिल जाना चाहिए। अगर कोई एंटरप्राइज उस एंटरप्राइज से डील करता है जो कि बड़ा है, मीडियम है, लार्ज है, तो यहाँ पे उसको डिसअलाउंस का प्रोविज़न जो है वो अट्रैक्ट उस एंटरप्राइज के ऊपर नहीं होगा जो उस मीडियम और लार्ज एंटरप्राइज से डील करता है। मतलब कि माइक्रो और स्मॉल में वो एंटरप्राइजेस फॉल होंगे जिनका टर्नओवर जो है वो 50 करोड़ तक है और इन्वेस्टमेंट जो है वो 10 करोड़ तक है। और देखते हैं, the MSME should mention their registration certificate number in invoices, bills, letter heads etcetera. जहां पर भी आप अपना MSME registration number mention कर सकते हैं वो करें, ताकि जो पर्सन आपसे डील कर रहा है उसको ये पता चले कि आप MSME हैं और आपको टाइम से पेमेंट उसको करना पड़ेगा। अगर उसने टाइम से पेमेंट आपको नहीं किया तो उसके ऊपर वो डिसअलाउंस जो है वो अट्रैक्ट हो सकते हैं सेक्शन 43BH वाले।
मतलब कि एक्रूअल बेसिस पे उसको deduction नहीं मिलेगी, उसको पेमेंट बेसिस पे deduction मिल जाएगी। एक्रूअल बेसिस की deduction जो है वो डिनाई कर दी जाएगी अगर वो समय सीमा में पेमेंट जो है वो नहीं करते हैं। MSME में रजिस्ट्रेशन का एक बहुत सिंपल प्रोसीजर है। उद्योग आधार जो है वो आप ले सकते हैं, गवर्नमेंट की वेबसाइट पे जाइए, आप जैसे ही एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करते हैं इमीडिएटली आपका जो है वो उद्योग आधार रजिस्ट्रेशन नंबर जो है वो इशू हो जाता है। अब टाइम लिमिट क्या है पेमेंट की? What is the time limit for making the payment? मतलब कि उस टाइम लिमिट में जो एंटरप्राइज है और उसका जो वेंडर है उसको टाइम से पेमेंट करना है। ये करने के लिए कि वेंडर जो सप्लाई दे रहा है, राइट, और एंटरप्राइज जो परचेज कर रहा है उससे उसकी डिसअलाउंस जो है वो अट्रैक्ट ना हो जाए। मान लीजिए यहाँ पे है सेलर और यहाँ पे है बायर, राइट। सेलर जो है वो इसको गुड्स भेजता है और बायर जो है वो इसको पेमेंट कर देता है। यहाँ पे सेलर जो है अगर वो माइक्रो या स्मॉल एंटरप्राइजेस है तो बायर के ऊपर 43BH के प्रोविजंस अट्रैक्ट हो जाते हैं, राइट। अब हम बात कर रहे हैं टाइम लिमिट की, जिसमें बायर जो है वो सेलर को पेमेंट करेगा, वो टाइम लिमिट है। अगर इन दोनों के बीच में, सेलर बायर के बीच में कोई एग्रीमेंट नहीं है तो 15 डेज के अंदर आपको पेमेंट कर देना है। अगर एग्रीमेंट एग्जिस्ट करता है तो ड्यू डेट में पेमेंट करना है। ड्यू डेट कहाँ से पता चलेगी? एग्रीमेंट से ही पता चलेगी, जो एग्रीमेंट में ड्यू डेट लिखी हुई है। और वो पीरियड बियॉन्ड 45 डेज कभी भी नहीं जा सकता, ये MSMED Act में मेंशन्ड है, राइट। अगर कोई एग्रीमेंट नहीं है तो 15 दिन, अगर एग्रीमेंट है तो एग्रीमेंट की ड्यू डेट, और वो ड्यू डेट विद इन 45 डेज होनी चाहिए, मतलब वो पीरियड बियॉन्ड 45 डेज कैसे भी नहीं जा सकता। यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये ट्रेडर्स के ऊपर एप्लीकेबल नहीं होता है, मतलब जिससे भी आप गुड्स खरीद रहे हैं वो ट्रेडर है तो आ, उसके ऊपर ये एप्लीकेबल नहीं होगा, मतलब कि 43BH की डिसअलाउंसेस वहाँ पर अट्रैक्ट नहीं होती है। अब क्या होगा अगर पेमेंट आपने टाइम से नहीं किया तो? तो आपको deduction जो है वो अलाउ नहीं होगी। deduction कब अलाउ होगी? जब आप पेमेंट कर देंगे। फॉर एग्जाम्पल फाइनेंशियल ईयर 23-24 में आपने किसी माइक्रो एंटरप्राइज से गुड्स खरीदे और आपने उसका पेमेंट विद इन टाइम लिमिट नहीं किया, तो आपको उस परचेज की deduction नहीं मिलेगी। और आपने फॉर एग्जांपल फाइनेंशियल ईयर 24-25 में उसका पेमेंट किया है तो यहाँ पे आपको इस परचेज की deduction मिलेगी। मतलब कि अगर आप 30% टैक्स ब्रैकेट में आते हैं तो इस परचेज की अमाउंट पे आपको 23-24 फाइनेंशियल ईयर में 30% टैक्स पे करना पड़ सकता है। हाँ जी, अब बात करते हैं प्रॉज एंड कॉन्स की। हर चीज़ के पॉजिटिव्स भी हैं, नेगेटिव्स भी हैं। यहाँ पे हम पॉजिटिव्स की बात करें तो पॉजिटिव्स हैं, बहुत अच्छी इंटेंशन से सेक्शन इंट्रोड्यूस किया गया है, क्लॉज इंट्रोड्यूस किया गया है सेक्शन में।
आ, ये कहीं ना कहीं तो हेल्प करता है कि माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइजेस की जो रिकवरी है पेमेंट की वो टाइमली हो जाए। बड़े एंटरप्राइजेज जो जब उनसे डील करते हैं तो वो कोशिश करेंगे कि हाँ हम इनको टाइमली पेमेंट कर दें, अदरवाइज़ उनके ऊपर टैक्स की लाइबिलिटी बढ़ सकती है। नेगेटिव पॉइंट ये है कि बिकॉज ऑफ दिस डिसअलाउंसेस जो बड़े एंटरप्राइजेज और लार्ज एंटरप्राइजेज हैं, जो बड़ी कंपनीज हैं, वो शायद माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइजेज से डीलिंग करना बंद कर सकती हैं। क्यों? क्योंकि उनको अच्छे पेमेंट टर्म्स यहाँ पर नहीं दिखते हैं शायद। तो अगर वो उनसे पेमेंट करना, डील करना बंद कर देती हैं तो ऑब्वियसली एक बड़ा एंटरप्राइज, बड़ी कंपनी एक दूसरी बड़ी कंपनी से डीलिंग करेगी। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइजेस का बिजनेस जो है वो ख़त्म होगा या उसको नेगेटिवली इम्पैक्ट ये क्लॉज कर सकता है। अब बात करते हैं reporting in form 3CD। Tax audit report में एज अ टैक्स ऑडिटर आपको ये कहाँ पे और कैसे रिपोर्ट करना है, आपको ये रिपोर्ट करना है सर, प्लीज़ नोट कर लीजिए क्लॉज 22 में। कहाँ पे रिपोर्ट होगा ये? क्लॉज 22 में। ये क्लॉज 26 में रिपोर्ट नहीं होगा। बहुत सारे टैक्स ऑडिटर्स को ये कंफ्यूजन है कि हमें इसकी रिपोर्टिंग क्लॉज 26 में करनी है। ध्यान रखिएगा फॉर द Assessment Year 24-25 जब आप फॉर्म 3CD बनाएं और जहां पे किसी भी आपके क्लाइंट के यहाँ डिसअलाउंसेस है तो उसको क्लॉज 26 में रिपोर्ट मत करिएगा, उसको क्लॉज 22 में रिपोर्ट करिएगा सर, राइट। अब क्लॉज 22 में दो तरह की डिसअलाउंस जो आपको रिपोर्ट करनी है, एक तो प्रिंसिपल की डिसअलाउंस जो 43BH में आती है, अगर टाइम से पेमेंट नहीं किया तो डिसअलाउ होगा, that is called principal disallowance, plus interest की डिसअलाउंस भी अंडर MSMED Act. Interest की डिसअलाउंस तो हम शुरू से ही क्लॉज 22 में रिपोर्ट करते आ रहे हैं, तो अब प्रिंसिपल की भी आपको जो है क्लॉज 22 में रिपोर्ट करनी है डिसअलाउंसेस। तो ये था एक बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो, मैंने शॉर्ट में आपको 43BH के बारे में बताया है, आप इसको कैसे रिपोर्ट करें टैक्स ऑडिट रिपोर्ट में वो भी बताया है। अगर आपकी कोई क्वेरी है 43BH से रिलेटेड या फिर Income Tax से किसी भी सेक्शन से रिलेटेड, तो आप वो क्वेरी हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। Thank you, thanks a lot, bye.